Hello everyone, today I am going to cover mutual fund. This is one of the investment avenue. Let's start with the topic. जब हम म्यूचुअल फंड की बात करते हैं तो हम बात करेंगे, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट एवेन्यू है फर्स्ट ऑफ ऑल। एंड जब भी हम म्यूचुअल फंड की बात करेंगे तो हम कहेंगे कि म्यूचुअल फंड क्या है। म्यूचुअल फंड का Meaning होता है it's a pool of saving, यानी कि it's a pool of saving, यानी कि हमने एक जगह अपनी सेविंग को इकट्ठा कर दिया, उसके बाद हम मार्केट में उस सेविंग को इन्वेस्ट करेंगे। एक सिंपल से एग्जांपल के थ्रू मैं आपको ये एक्सप्लेन कर रही हूँ। इसके अंदर क्या होगा कि जैसे आपने एक स्कीम आया मार्केट के अंदर, किसी भी कंपनी ने कोई भी एक स्कीम लॉन्च किया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि जो पब्लिक है उन्होंने वहाँ से पैसा लगाना स्टार्ट कर लिया, यूनिट्स खरीदने स्टार्ट कर लिए उस स्कीम्स के, ठीक है। तो जैसे सभी ने फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ उसके अंदर कंट्रीब्यूट कर दिया। अब यहाँ पे क्या हुआ कि हमारे पास यहाँ पे फंड इकट्ठा हो गया। अब जो यहाँ पे जो स्कीम है वो एक मैनेजर वहाँ पे हैंडल कर रहा है। अब मैनेजर क्या करेगा, उस सारे फंड को मार्केट के अंदर इन्वेस्ट कर देगा। अब इन लोगों ने जो माइंड में ऑब्जेक्टिव लेके पैसा लगाया है तो मैनेजर को वो मालूम है, उसके अकॉर्डिंग वो मार्केट में पैसे को इन्वेस्ट कर देगा according to the objective in the mind, ठीक है। तो पूल ऑफ सेविंग क्या हो गया, एक जगह हमने पैसे को इकट्ठा कर लिया, ठीक है, और उसके बाद हमने मार्केट में उसको इन्वेस्ट कर दिया, तो इसे हम क्या कहते हैं, हम म्यूचुअल फंड कहते हैं, ठीक है। अब कंपनी क्या करेगी, आगे कई सारी जगह पे उस पैसे को इन्वेस्ट कर देगी, यानी कि एक जगह पैसे को इन्वेस्ट करेगी तो रिस्क का कंसेप्ट आ जाता है, तो कंपनी क्या करेगी, कई जगह उस पैसे को इन्वेस्ट कर देगी to avoid the risk in the market. तो उसमें क्या हो गया कि जब हम, there is a difference in the mutual fund and share, क्या डिफरेंस रहेगा, शेयर में तो हम एक स्पेसिफिक कंपनी का शेयर यूनिट हमने वहाँ पे परचेज़ कर लिया, लेकिन म्यूचुअल फंड के अंदर क्या हुआ, कंपनी ने जो हमारा पैसा इकट्ठा हुआ है उसको कई जगह पे इन्वेस्ट कर दिया, यानी कि वहाँ एक्सपोजर हमारा मार्केट में बढ़ गया और हमारा रिस्क वहाँ पे कम हो गया। म्यूचुअल फंड की डेफिनेशन से यहाँ स्टार्ट कर रही हूँ। Mutual fund is a common pool of money. इसमें क्या हो गया, this is a common pool of money, यानी कि एक जगह हमने पैसे को वहाँ पे इकट्ठा कर दिया, which investor place their contribution that are to be invested in different type of security, यानी कि इन्वेस्टर्स ने कंट्रीब्यूट कर दिया, उसके बाद उसे हमने डिफरेंट टाइप ऑफ सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट कर दिया। किसके अकॉर्डिंग इन्वेस्ट कर दिया, हमने एक स्टेटेड ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग उसे मार्केट में इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है। अगर हम इक्विटी फंड की बात करेंगे तो हमारे पास इक्विटी शेयर्स हो गए, प्रेफरेंस हो गए, वारंट्स एक्सेट्रा हो गए। अगर हम बॉन्ड की बात करेंगे तो यहाँ पे हम डेट इंस्ट्रूमेंट्स लेके चलेंगे, डिवेंचर बॉन्ड लेके चलेंगे, गवर्नमेंट सिक्योरिटी, मनी मार्केट, यानी कि हम सिक्योर की बात कर रहे हैं कि हमें टाइमली रिफंड वहाँ पे मिल जाएगा। यानी कि कई तरह के म्यूचुअल फंड वहाँ पे होते हैं according to the objective in the mind, ठीक है। जो इन्वेस्टर्स के ऑब्जेक्टिव होंगे उसके अकॉर्डिंग हम मार्केट के अंदर पैसा लगा देंगे, ठीक है। जैसे हम बात करते हैं इक्विटी शेयर्स की, इक्विटी शेयर्स क्या है, थोड़ा सा रिस्की वहाँ पे रहते हैं, लेकिन जब हम डेट फंड्स की बात करते हैं तो वहाँ पे हमारा रिस्क रिड्यूस हो जाता है, लेकिन रिटर्न भी हमें स्पेसिफाइड ही वहाँ पे मिलता है। तो according to the objective of the investor we invest the money, यानी कि manager invest the money in the market.
म्यूचुअल फंड क्या है? बैलेंस फंड भी इसी के अंदर आता है। जैसे अभी हमने बात की इक्विटी की, हमने बात की, हमने डेट की बात की, अगर हम इन दोनों को इकट्ठा कर देते हैं तो हमारा वहाँ पे बैलेंस फंड आ जाता है। लाइक कुछ परसेंटेज तक तो हम रिस्क ले लेंगे और कुछ परसेंटेज तक हम रिस्क को अवॉइड करेंगे। इस तरह की स्कीम्स भी हैं मार्केट के अंदर। तो जो म्यूचुअल फंड शेयर होल्डर्स और unit holder is a part owner of the fund asset, यानी कि जो भी शेयर होल्डर्स हैं, जो भी इन्वेस्टर्स हैं, जिन्होंने एक स्कीम के अंदर पैसे लगाए हैं, उन्हें हम यूनिट होल्डर कहेंगे। वो ओनर हैं कहीं ना कहीं फंड की एसेट के अंदर, क्योंकि उन्होंने वहाँ पे अपना पार्टनरशिप किया है। <clears throat> इस डायग्राम से थोड़ा ज़्यादा क्लियर होगा। दिस इज़ अ प्रोसेस कि how we invest in the mutual fund, that is start from the investor. Investor क्या करते हैं, अपनी मनी को पुल देयर मनी, किसको अपनी मनी देते हैं, फंड मैनेजर को देते हैं, जो उस स्कीम का मैनेजर होगा, ठीक है। अब फंड मैनेजर का क्या काम है, यानी कि इन्वेस्टर्स ने क्या किया, अपना जो पैसा है वो एक स्कीम के अंदर लगा दिया, जो उसका मैनेजर है उसको हम फंड मैनेजर कहेंगे, ठीक है। एक ही कंपनी कई तरह के फंड मार्केट के अंदर लेके आती है। Take the example of ICICI। अब इसका इक्विटी फंड भी आ रहा है, इसका डेट फंड भी आ रहा है, ठीक है, डेट फंड भी आ रहा है, ठीक है, और इसका हम कहते हैं कि बैलेंस फंड भी आ रहा है। तो कई सारे फंड्स हैं जो मार्केट के अंदर आ रहे हैं, जो उसको मैनेज करता है वो हमारा हो गया फंड मैनेजर, ठीक है। और उसके बाद फंड मैनेजर क्या करेगा, उस जो भी उसके पास पैसा इकट्ठा हुआ है, जो भी इन्वेस्टर्स ने पैसा दिया है, तो उसको वो इन्वेस्ट करेगा। कहाँ इन्वेस्ट करेगा, डिफरेंट काइंड ऑफ सिक्योरिटीज़। इसमें कुछ सिक्योरिटीज़ तो रिस्की होंगी और कुछ होंगी रिस्क टेकिंग सिक्योरिटीज़ होंगी, ठीक है। That is depend upon the objective as well as the return, how much they are expected from the market. अब जहाँ भी उसने ये सारा पैसे को लगाया है वहाँ से क्या आएगा, रिटर्न आएगा, ठीक है। जहाँ भी फंड मैनेजर ने सारे इन्वेस्टर्स के पैसे को इन्वेस्ट किया है, जितनी भी सिक्योरिटी में इन्वेस्ट किया है, तो वहाँ से क्या आएगा, रिटर्न आएगा। और वो रिटर्न कहाँ जाएगा, अल्टीमेटली वो इन्वेस्टर्स के पास चला जाएगा। Like this is a circular process, यानी कि इसके अंदर क्या हुआ, इन्वेस्टर्स ने अपनी मनी एक स्कीम के अंदर लगाई, ठीक है, उसके अंदर जो भी उसे तो एक जगह पैसा इकट्ठा हुआ, पुल हुआ पैसा, उसके बाद उन्होंने क्या किया, सिक्योरिटीज़ में पैसा लगा दिया, कंपनी ने डिफरेंट काइंड ऑफ सिक्योरिटीज़ में पैसा लगाया, ठीक है। और उसके बाद उन सिक्योरिटी से जो रिटर्न आया है वो कहाँ पे जाएगा, pass back to the investor. This is a process of mutual fund. अब हम बात करते हैं फीचर्स। अब म्यूचुअल फंड के क्या क्या फीचर्स हैं, ठीक है, this is a very important part. तो जब भी हम डेफिनेशन लिखते हैं तो हम उसमें फीचर्स भी ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट वहाँ पे बनेगा। फर्स्ट इसके अंदर फीचर है एस्टेब्लिश बाय द स्पॉन्सर्स. अब जो हमने फंड की बात की वो कोई ना कोई कंपनी वहाँ पे स्पॉन्सर उसे करेगी। ये तो है नहीं कि म्यूचुअल फंड कुछ भी है, पैसे इकट्ठे किए तो वहाँ कोई ना कोई कंपनी का नाम वहाँ पे आएगा, तो एक स्पॉन्सर्स उस फंड को वहाँ पे लेके आते हैं। म्यूचुअल फंड का मेन क्यों हम म्यूचुअल फंड लेके चलते हैं, रेजिंग फंड, यानी कि हम उसे पैसे को रेज करते हैं, पैसे को लोग इन्वेस्ट करते हैं उस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर। इसमें क्या है, इशू ऑफ यूनिट, यानी कि जब हम म्यूचुअल फंड की बात करते हैं, शेयर की बात करेंगे तो हम शेयर होल्डर्स की बात करते हैं वहाँ पे। अगर हम म्यूचुअल फंड की बात करेंगे तो हम वहाँ पे यूनिट होल्डर्स की बात करेंगे। This is the difference between share and mutual fund. अगर हम शेयर खरीदते हैं तो हम शेयर होल्डर हो गए, अगर हम म्यूचुअल फंड खरीदते हैं तो हम यूनिट होल्डर हो गए, हमने उस स्कीम के इतने यूनिट्स परचेज कर लिए हैं, ठीक है। तो इशू ऑफ यूनिट इसके अंदर हमारे होते हैं। इसका मेन ऑब्जेक्ट क्या है, इसका मेन ऑब्जेक्ट रहता है प्रोफेशनलिज्म रहता है, और हमने जो पर्टिकुलर सिक्योरिटीज़ में पैसा लगाना है by making our mind according to the objective of the investors, कि उनका गोल क्या है उसके अकॉर्डिंग ही मार्केट में पैसा लगाएंगे। डाइवर्सिफिकेशन क्यों है, क्योंकि फंड मैनेजर ने क्या किया, जो भी इन्वेस्टर का पैसा था फंड मैनेजर ने उसे डिफरेंट काइंड ऑफ सिक्योरिटीज़ के अंदर लगा दिया। एक जगह उसने पैसे को नहीं लगाया, क्योंकि अगर हम एक ही जगह सारे हंड्रेड परसेंट पैसे को रखेंगे तो मार्केट में रिस्क अराइज हो जाता है। तो उसने क्या किया, उस सारे पैसे को कई सारी सिक्योरिटीज़ में बांट दिया। तो इससे क्या हुआ, एक्सपेंशन हो गया, डाइवर्सिफिकेशन वहाँ पे पॉसिबल हुआ in case of mutual fund. अब हम बात करते हैं टाइप ऑफ म्यूचुअल फंड की, ठीक है। अब म्यूचुअल फंड एक तरह के तो नहीं होते, क्योंकि इन्वेस्टर्स भी एक तरह के नहीं हैं। कुछ इन्वेस्टर्स हैं जो रिस्क लेना चाहते हैं, कुछ इन्वेस्टर हैं जिनको रिस्क तो लाइक रिस्क कम लेना है और उनको वहाँ पे रिटर्न ज़्यादा चाहिए, ठीक है। और कई इन्वेस्टर हैं रिस्क भी ज़्यादा लेना चाह रहे हैं और रिटर्न भी ज़्यादा की डिमांड करते हैं। तो various kind of investors are there, according to the demand of the investor different type of mutual funds are there. अब अगर हम म्यूचुअल फंड की बात करते हैं, जो फर्स्ट हम बात करेंगे बाय स्ट्रक्चर, यानी कि स्ट्रक्चर वाइज अगर हम डिफ्रेंशिएट करें म्यूचुअल फंड को तो three kind of funds are there, ठीक है। तो इसमें हम बात करते हैं ओपन एंडेड की, क्लोज एंडेड की, इंटरवल फंड्स की बात करते हैं। मैं लेमैन में आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ इसको। जब हम ओपन एंडेड की बात करते हैं तो ओपन एंडेड के अंदर क्या होता है कि आपने फंड में पैसा लगा दिया, ठीक है, लेकिन वो ओपन रहेगा। ओपन इन द सेंस कि उसका कोई भी रिडम्पशन पीरियड हम वहाँ मेंशन नहीं कर रहे, मेच्योरिटी मेंशन नहीं कर रहे। You are free to invest in that fund any of the time, ठीक है। टाइम लिमिट नहीं है उसके अंदर इन्वेस्ट करने का। लेकिन अगर वहाँ पे टाइम लिमिट स्पेसिफाइड हो जाएगी, सिर्फ तीन साल तक आप इस स्कीम में पैसा लगा सकते हो, दो साल तक लगा सकते हो, एक साल तक लगा सकते हो, फोर ईयर्स तक लगा सकते हो, तो क्लोज एंडेड फंड्स हो गए। इंटरवल फंड्स क्या हुए, इन दोनों का हम वहाँ पे कॉम्बो लेके चलेंगे, कुछ टाइम तक फंड फ्री रहेगा लेकिन उसके बाद उसको क्लोज कर दिया जाएगा, ठीक है। ओपन एंडेड जो ओपन रहते हैं उसके अंदर कोई मेच्योरिटी मेंशन नहीं की जाती। क्लोज एंडेड जो एक स्पेसिफिक पीरियड के बाद क्लोज हो जाते हैं। इंटरवल यानी कि इन दोनों का स्पेसिफिक कॉम्बो हो गया। अब हम डिटेल में लेके चलते हैं कि ओपन एंडेड स्कीम्स क्या हैं। ओपन एंडेड स्कीम की जब भी हम बात करेंगे, scheme which offer unit for sale without any specific any duration for the redemption, यानी कि उसके पास हमारी कोई मैच्योरिटी हमने वहाँ पे रिडम्पशन डेट वहाँ पे गिवन नहीं है, वो हमारी ओपन एंडेड स्कीम है। They sell and repurchase scheme on a continue basis, ये क्या है, इनसे हम सेल कर सकते हैं, अगेन रीपर्चेज कर सकते हैं, कंटिन्यू बेसिस पे हमारा चलता रहेगा। और इसकी मेन फीचर क्या है, लिक्विडिटी, यानी कि आप कभी भी फंड में आ सकते हो, कभी परचेज कर सकते हो, कभी भी सेल कर सकते हो, इसमें कोई रिडम्पशन आपका ड्यूरेशन नहीं है वहाँ पे, तो इसमें क्या होगा, हमारी लिक्विडिटी वहाँ पे मेंटेन रहेगी।
सेकंड आता है close ended scheme. Close ended scheme क्या हो गया, जहाँ पे हमारा रिडम्पशन पीरियड स्पेसिफाइड होता है कि कितने साल तक आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया, जो प्राइजेज हैं वो कौन डिसाइड करेगा, वो मार्केट डिसाइड करेगी। Once the unit are sold by the mutual fund, अगर एक बार आपने सोल्ड कर दिया then any transaction take place in the secondary market only. लेकिन एक बार आपने खरीद लिया म्यूचुअल फंड, उसके बाद आपने सेल कर दिया, तो उसके बाद आपको सेकेंडरी मार्केट से ही वो खरीदना पड़ेगा, यानी कि स्टॉक एक्सचेंज से ही वो जाके खरीदना पड़ेगा, आप डायरेक्टली वहाँ से नहीं खरीद पाओगे। ये तो हो गया स्ट्रक्चर वाइज जो अभी हमने बात की थी। स्ट्रक्चर वाइज हमने तीन पार्ट्स में वहाँ पे डिवाइड कर लिया। अगर हम इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव को लेके चलेंगे, this is the second type of mutual fund की how we differentiate. अगर हम इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो म्यूचुअल फंड कई तरह के होते हैं, जैसे हम ग्रोथ फंड की बात करते हैं, इनकम फंड्स की बात करते हैं, ठीक है। यहाँ मैं आपको एक क्लियर करूँ, माइंड जो आपका क्लियर हो जाए कि म्यूचुअल फंड की जब भी हम बात करते हैं स्पेसिफिकली वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, ओपन एंड क्लोज, ठीक है। अब ओपन में आगे ग्रोथ भी आएगी, इनकम भी आएगी, बैलेंस भी आएगी, मनी मार्केट भी आएगी, सेम विद ग्रोथ इसके अंदर क्लोजिंग के अंदर भी आएगी, क्लोज फंड के अंदर इनकम भी आएगी, बैलेंस भी आएगी, मनी मार्केट भी आएगी, ठीक है। आई थिंक एग्जाम्पल आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करते हैं तो कई सारे म्यूचुअल फंड हैं। जैसे हम बात करते हैं ग्रोथ फंड की। ग्रोथ फंड क्या होता है कि कई सारे इन्वेस्टर्स हैं, उन्हें क्या चाहिए होता है, कैपिटल एप्रिसिएशन चाहिए होता है। कैपिटल एप्रिसिएशन क्या है कि उन्हें यानी कि डे टू डे वहाँ पे रिटर्न नहीं चाहिए, उन्हें इकट्ठा रिटर्न चाहिए। चाहे आप फोर्टनाइटली बात करो, चाहे आप मंथ की बात करो, चाहे आप सिक्स मंथ्स की बात करो, क्वार्टर की बात करो, ईयर की बात करो, वो एक ग्रोथ देखना चाहते हैं अपने फंड के अंदर, that is known as the capital appreciation. तो इस तरह के इन्वेस्टर्स भी होते हैं कि they want money after one year, two year और ten year, that is known as the growth fund. इस तरह के म्यूचुअल फंड में वो पैसा लगाते हैं। इनकम फंड क्या होती है, ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं उन्हें डे टू डे वहाँ पे इनकम चाहिए होता है कि मैंने इतना पैसा इसके अंदर लगा दिया तो I want dividend from a particular scheme. तो वहाँ पे क्या हो गया, वो ऐसे इन्वेस्टर सिर्फ इनकम फंड्स के अंदर पैसा लगाएंगे, they get a regular income, they get a regular dividend from the company. Balance fund होते हैं कि कुछ हद तक हमें ग्रोथ चाहिए और कुछ हद तक हमें इनकम चाहिए, यानी कि ग्रोथ और इनकम का जो कॉम्बिनेशन होगा that is known as the balance fund, ठीक है। मनी मार्केट फंड क्या होते हैं, जब हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ की बात करते हैं कि हमने गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के अंदर पैसा लगाना है, क्यों लगाना है, क्योंकि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ फंड क्या हो गए, मनी मार्केट फंड हो गए, जो टोटली हम वन ईयर के लिए हमारा ऐसा फंड है जो मार्केट में हम इन्वेस्ट करते हैं और उसमें हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में ही फंड मैनेजर आपका पैसा लगा रहा है। इस तरह के जो म्यूचुअल फंड होंगे वो मनी मार्केट फंड्स, वहाँ पे हम इसका नाम लेके चलेंगे। अब दूसरी स्कीम्स भी है म्यूचुअल फंड की। अब हमने पढ़ा ओपन पढ़ा, क्लोज पढ़ा हमने वहाँ पे, ठीक है। फिर हमने पढ़ा ग्रोथ है, इनकम है, ठीक है, बैलेंस फंड हमारा वहाँ पे रहेगा, इंटरवल फंड्स हमारे वहाँ पे हैं। तो अदर स्कीम आती है टैक्स सेविंग स्कीम। अब कई ऐसे म्यूचुअल फंड हैं जहाँ पे हम अगर पैसे लगाएंगे तो हमारा टैक्स बेनिफिट हमें वहाँ पे मिलेगा। दिस इज ऑल्सो, अब एक कंपनी है, जैसे मैंने आईसीआईसीआई का एग्जांपल लिया था, आईसीआईसीआई ये सारे फंड मार्केट में लॉन्च कर रहा है, ओपन भी है, क्लोज है, ग्रोथ है, इनकम है, टैक्स सेविंग है, बैलेंस फंड है, मनी मार्केट फंड है, सारी की सारी इसकी स्कीम्स हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। इंडेक्स फंड कौन से फंड होते हैं? इंडेक्स फंड होते हैं जब हम बीएसई और एनएसई जो हम पढ़ते हैं सेंसेक्स या निफ्टी के अंदर हम वहाँ पे फंड मैनेजर हमारे पैसे को इन्वेस्ट करता है, लेकिन ये क्या होता है, हाई रिस्की फंड्स होते हैं इंडेक्स फंड की जब भी हम बात करते हैं। नेक्स्ट है ऑफशोर फंड। ऑफशोर फंड कौन से होते हैं? जब हम फॉरेन की कंपनीज में फंड मैनेजर हमारे पैसे को लगाता है, इस तरह की स्कीम्स में अगर हम पैसा लगाते हैं तो उसे हम कहते हैं ऑफशोर फंड्स। अब हमने यहाँ पे देखा टाइप्स ऑफ म्यूचुअल फंड हमने स्टडी किया, बाय स्ट्रक्चर हमने बात की, ओपन है, क्लोज है, इंटरवल है। हमने बात की growth, income, balance and money market की, टैक्स सेविंग की, इंडेक्स फंड की एंड ऑफशोर फंड्स की। अब इसकी क्या मेरिट्स हैं म्यूचुअल फंड की, क्या एडवांटेज है म्यूचुअल फंड की, लेट्स डिस्कस। फर्स्ट है पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन। मैंने पहले ही मेंशन किया कि हम एक जगह पैसा नहीं लगा रहे, हम कई जगह वहाँ पे पैसा लगाते हैं और जो आपका पोर्टफोलियो उसको आप डाइवर्सिफाई कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपने छोटे छोटे अमाउंट में जगह जगह पे पैसे को लगा दिया। प्रोफेशनल मैनेजमेंट है, पूरी टीम वहाँ पे काम करती है, एक फंड मैनेजर है, उनका अपना टेक्निकल स्किल्स है, ठीक है, स्पॉन्सर्स वहाँ पे रहते हैं, एएमसी वहाँ पे रहता है, तो so many persons are there, तो प्रोफेशनली आपके फंड को वहाँ पे मैनेज किया जा रहा है, ठीक है। और इसमें क्या हो गया, जो हमारा रिस्क है, डाइवर्सिफिकेशन ऑफ द रिस्क, हमारा रिस्क वहाँ पे कम हो जाएगा क्योंकि हमने एक ही जगह पैसे को इन्वेस्ट नहीं किया, हमने कई जगह पैसे को इन्वेस्ट कर दिया। अब इसमें क्या हो गया, हमारा जो ट्रांजेक्शन कॉस्ट है वो रिड्यूस हो जाएगा। The investor has the benefit of economic of scale, the fund में lesser cost because of the larger volume. अब अगर हम इसमें क्या है, जो म्यूचुअल फंड है उसमें transaction cost as comparison to share market हमारा बहुत ज़्यादा कम रहेगा। नेक्स्ट है आपके पास चॉइस रहेगी रिस्क रिटर्न प्रोफाइल के लिए, because so many schemes are there according to your tolerance power you invest in that particular scheme, कि आपको कितना रिस्क लेना है और कितना रिटर्न लेना है मार्केट के अंदर। नेक्स्ट है इसका मेन मेरिट लिक्विडिटी इसमें रहती है। आप कभी भी म्यूचुअल फंड में एंटर हो सकते हो और कभी भी वहाँ से एग्जिट कर सकते हो, specially in open ended funds. Convenience है, आपकी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग आप मार्केट में अपने ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग वहाँ फंड को चूज़ कर सकते हो। फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि how much in amount you want to invest in a particular security and what time you want to exit from the particular security, तो वो सारी की सारी आपको वहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी वहाँ पे मिलेगी। म्यूचुअल फंड के अंदर सबसे बड़ी बात क्या है, शेयर मार्केट के अंदर भी ये है कि हमारी ट्रांसपेरेंसी वहाँ पे रहती है, यानी कि आपको सब कुछ पता चलता रहेगा आपका इन्वेस्टमेंट कहाँ पे आगे इन्वेस्ट किया है फंड मैनेजर ने, कौन सी कंपनीज हैं जो ज़्यादा रिटर्न दे रही हैं। आपको एक स्कीम से स्विच होकर दूसरी स्कीम में जाना है, then you are free to do that. तो यहाँ पे कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी हमारी इन्वेस्टमेंट को लेके रहेगी। अब जहाँ पे हम मेरिट्स की बात करते हैं तो वहाँ पे हम डीमेरिट्स की भी बात करेंगे। डीमेरिट्स होते हैं कि कुछ ना कुछ ऐसे पॉइंट्स भी होते हैं जहाँ पे हमें प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकते हैं। जो हमारा कॉस्ट है, यानी कि जो हमारी ट्रांजेक्शन कॉस्ट आ रही है उसके अंदर हमारा कोई भी कंट्रोल नहीं होता है कितना परसेंट वो लोग चार्ज कर रहे हैं, तो वहाँ पे फ़ीस भी वो लोग चार्ज करेंगे अगर इतनी बड़ी टीम बनाई है।
ठीक है, इसमें क्या है, टेलर मेड पोर्टफोलियो नहीं है, यानी कि हमें उतने ही यूनिट परचेज करने पड़ेंगे जितना कंपनी ने डिसाइड किया है। यानी कि एक यूनिट ले रहे हो या दस यूनिट ले रहे हो या बीस यूनिट ले रहे हो, आप अपने आप से वहाँ पे टेलर मेड होता है, कस्टमराइज हम वहाँ पे पोर्टफोलियो अपना नहीं बना सकते। जैसे मैं कहूँ कि मैंने अपने पैसे इस पर्टिकुलर कंपनी में ही आगे इन्वेस्ट करने हैं जो मैंने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किए, that is not possible, that is decide by the company कि आपका पैसा मार्केट में कहाँ इन्वेस्ट होगा अकॉर्डिंग टू योर ऑब्जेक्टिव्स। अब इसमें क्या है, managing a portfolio of fund, यानी कि large number of funds are there, तो आपको उसमें से चॉइस करना मुश्किल हो जाएगा। जैसे एक कंपनी के, जैसे मैंने अभी बात किया आई सी आई सी आई का, अगर आप देखो तो हंड्रेड से अबव स्कीम्स हैं। अब आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी स्कीम में मैं पैसा लगवाऊँ, that is one of the typical job कि how we invest in a particular fund, तो उसको मैनेज करना ही बहुत बड़ी बात है। और कई बार क्या होता है, जो रिडम्पशन है उसके अंदर डिले हो जाता है, so many reasons are there, कोई टेक्निकल फॉल्ट भी आ सकता है या बैंकिंग की साइड से कोई डिले चल रहा है, तो जो हम रिडम्पशन में है उसमें कई बार जब हमारा मेच्योरिटी होता है कि when the investor want the money back, तो उसमें भी कई बार प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। ठीक है, लेकिन अगर हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं, what are the benefits behind that. इसमें क्या है, easy to buy and sell है, कभी भी आप स्विच कर सकते हो इस स्कीम से दूसरी स्कीम के अंदर आ सकते हो जहां आपको लगे अच्छा है। ठीक है, investment can be made in lump sum. और इसमें म्यूचुअल फंड में एक सबसे बड़ी बात है, यहाँ पे मैं एक टर्म आपको कराना चाहूँगी, या तो आप यहाँ पे लमसम पैसा लगा सकते हो, जैसे आपके पास टेन थाउजेंड रुपीज़ हैं, आपने एक स्कीम के अंदर पैसा लगा दिया, और एक यहाँ पे आप सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान की बात कर सकते हो। सिर्फ ये टू मार्क्स के अंदर क्वेश्चन भी बनता है, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, यानी कि आप हर महीने, जैसे आपके पास ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ हैं और आपने इकट्ठे एक स्कीम के अंदर इन्वेस्ट कर दिए, अब अगर आपके पास ट्वेल्व थाउजेंड इकट्ठे नहीं है तो वन थाउजेंड का हर महीने का आप सिप करा सकते हो कि हर महीने मेरे अकाउंट से वन वन थाउजेंड चला जाएगा। ठीक है, तो वो क्या हो गया, आपके ऊपर है कि आप लमसम वहाँ पे पैसा लगाना चाह रहे हो या सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के थ्रू, यानी कि आप धीरे धीरे उसको इन्वेस्ट करना चाह रहे हो। Mutual fund industry India is very well regulated and transparent. अब म्यूचुअल फंड जो इंडस्ट्रीज है, जैसे सेबी की हम बात करेंगे, mutual fund industry SEBI regulate कर रहा है, वेल रेगुलेटेड है और ट्रांसपेरेंट वहाँ पे कम इंडस्ट्री है। प्रोफेशनल मैनेजमेंट की हम बात करेंगे कि हमारा पूरा टीम वहाँ पे फंड मैनेजर से लेके काम करता है, इससे क्या होगा, हमारा टाइम सेव होता है, हमारा कॉस्ट सेव होता है और हमारा रिस्क भी वहाँ पे रिड्यूस होता है। नेक्स्ट है डाइवर्सिफिकेशन वहाँ पॉसिबल होगा, क्योंकि जो रिस्क है वो वहाँ पे कम रहेगा, क्योंकि हमारा जो पैसा है वो कई सारी सिक्योरिटी में इन्वेस्ट हो रहा है, कई सारी कंपनीज में इन्वेस्ट हो रहा है, एक कंपनी में इन्वेस्ट नहीं हो रहा है। ठीक है, that's why the mutual fund is different from the share. अब म्यूचुअल फंड का मैंने हल्का सा इसमें हिस्ट्री ऐड किया है फॉर योर नॉलेज कि म्यूचुअल फंड स्टार्ट कब हुआ था। कई बार इस तरह के क्वेश्चन भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ जाते हैं। तो म्यूचुअल फंड 1963 में यूटीआई है जिसने पहला म्यूचुअल फंड मार्केट में लॉन्च किया था, और उसके बाद स्लोली एंड ग्रेजुअली वहाँ पे इक्विटी फंड्स भी मार्केट के अंदर आए हैं, और अलग अलग कंपनी जैसे एसबीआई भी अपना लेके आया है, कैनबैक भी लेके आया, एलआईसी भी लेके आया। तो इस तरह के वहाँ पे mutual fund slowly and gradually added in the market. और 93 से 96 प्राइवेट सेक्टर फंड्स भी वहाँ इंट्रोड्यूस हुए। ठीक है, 1996 में भी वहाँ पे सेबी ने बहुत सारा प्रोटेक्शन दिया मार्केट के अंदर।
अगर हम फंड स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो अभी मैंने आपको बोला कि so many party that is a part of this fund और म्यूचुअल फंड। तो इसमें फंड स्पॉन्सर है, ठीक है, उसके बाद हम ट्रस्टीज़ जो हमारे फंड को अच्छे से रखते हैं, एसेट मैनेजमेंट कंपनी है जो सारा मैनेज करती है, डिपॉजिटरी होते हैं, मैंने पहले भी डिपॉजिटरी सिस्टम के अंदर ऐड किया है, दो तरह के डिपॉजिटरी हैं जो हमारे फंड को इलेक्ट्रॉनिक फंड में कन्वर्ट करते हैं, एजेंट्स हैं, कस्टोडियन हैं, तो जहाँ पर हमारे फंड की कस्टडी रखते हैं। ये सारी पार्टीज़ हैं जो म्यूचुअल फंड का पार्ट है। आ, मैं इतने डिटेल में इन्हें नहीं लेके जाऊँगी, ठीक।